हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल trading turtles पर। और आज मैं आपके लिए क्या लेकर के आया हूं, तो आज हम एक ऐसी स्ट्रैटेजी डिस्कस करने वाले हैं जिसका ऑप्शंस के केस में रिटर्न काफ़ी ज़बरदस्त रहता है। अब वो ज़बरदस्त क्यों रहता है, एक बार उस साइकोलॉजी के बारे में बात कर लेते हैं और दूसरा एक बार ये बात कर लेते हैं कि बेसिकली हमारी स्ट्रैटेजी है क्या। तो सबसे पहली बात, एक सीधी सी बात मैं आप लोगों से पूछना चाहूँगा, अगर एक मार्केट साइडवेज मोड में है, साइडवेज का मतलब आप समझते हैं, अगर मुझे साइडवेज मार्केट के बारे में जानना हो तो मैं समझता हूं कि साइडवेज मार्केट किस तरीके का होता है। तो बेसिकली हमारा साइडवेज मार्केट किस तरीके का होता है, हमारा साइडवेज मार्केट एक ऐसा ऊपर का लेवल और नीचे का लेवल मेंटेन करके चलता है, जिसमें नीचे के लेवल को हम सपोर्ट बोल देते हैं और ऊपर के लेवल को हम रेजिस्टेंस बोल देते हैं। और फिर बेसिकली प्राइस क्या एक्टिविटी करता है, प्राइस अपना इसी जोन में अपना कुछ समय बिताने के बाद सडनली किसी एक डायरेक्शन का ब्रेक दे देता है। अब ये तो हो गया कि साइडवेज मार्केट क्या होती है और हमें किस साइड का ब्रेक मिलता है। अब वो ब्रेकआउट कैसा रहने वाला है वो डिस्कशन एक एंटायरली डिफरेंट डिस्कशन है। हम यहाँ पर ये जानना चाहते हैं कि साइडवेज मार्केट का बेसिक महत्व क्या रहता है और साइडवेज मार्केट मुझे एक अच्छी अपॉर्चुनिटी किस तरीके से मार्केट में ट्रेड करने के लिए प्रेजेंट करती है। तो चलिए चलते हैं अपने ग्राफ पर और देख लेते हैं कि हम किस तरीके से इस पर्टिकुलर सेटअप को अपनी trading एक्टिविटी के लिए यूटिलाइज कर सकते हैं। तो इस चीज़ को एनालाइज करने के लिए और इस चीज़ को आपको दिखाने के लिए इस समय पर जो मेरे पास एग्जाम्पल अभी अवेलेबल है, that example is Asian Paints. अब हमने एशियन पेंट्स ही क्यों सेलेक्ट किया इस पर्टिकुलर एग्जाम्पल के लिए? अब अगर एशियन पेंट्स को मैं ध्यान से देखूं, अभी के लिए मैं अपनी प्री डिफाइंड स्टडीज हटा देता हूं ताकि आपको ये चीज़ मैं अच्छे से समझा पाऊं। अगर मैं एशियन पेंट के स्ट्रक्चर को इस समय पे ध्यान से देखने की कोशिश करूं तो मुझे साफ-साफ समझ में आ रहा है कि मेरा जो एशियन पेंट था, एशियन पेंट ने काफ़ी समय से एक ये पर्टिकुलर लेवल अपने ग्राफ में बना रखा है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि एशियन पेंट ने जो ऊपर वाला लेवल था उससे मल्टीपल टाइम रेजिस्टेंस लिया और जो नीचे वाला लेवल था उससे मल्टीपल टाइम सपोर्ट लिया। तो आशा करता हूं कि स्ट्रक्चर क्लियर है। तो जिन यूजर्स को आगे एशियन पेंट को ऑब्जर्व करना है, क्योंकि एशियन पेंट में अभी तक ट्रेड हमारा ट्रिगर नहीं हुआ, वो यूजर्स इस पर्टिकुलर स्क्रीन को पॉज करके इसका स्क्रीनशॉट अभी ले सकते हैं।
चलिए आगे देखते हैं। अब हमें क्या करना होता है, हमें बेसिकली क्या करना होता है, हमें अपना जब भी कभी मुझे कोई ग्राफ रेंज में मिल जाता है तो डेफिनेटली एक जाहिर सी बात है मैं उस रेंज के ब्रेक का वेट करूंगा। या तो वो ऊपर की साइड ब्रेक करे या वो नीचे की साइड ब्रेक करे। इसका क्या मतलब हुआ, या तो वो अपना रेजिस्टेंस ब्रेक करे या फिर वो अपना सपोर्ट ब्रेक करे। अब जब भी कभी प्राइस अपने इस जोन में कन्फाइंड होने के बाद किसी एक साइड का ब्रेक रहता है तो जनरली जो ब्रेकआउट होता है वो हमें बहुत शार्प मिलता है। शार्प से मेरे कहने का क्या मतलब है, वो टाइप का ब्रेकआउट आपको एकदम एक ही दिन में अच्छे परसेंट रिटर्न्स देने की कैपेबिलिटी रखता है। अब इसके पीछे क्या साइकोलॉजिकल रीजन हो सकता है कि ऐसा क्यों होता है? उसका एक सिंपल सा कारण है, जब ग्राफ इस रेंज में बंद था तो इसका मतलब ग्राफ में एक इनडिसीजन था। अब इनडिसीजन ना तो बायर्स को पता था कि ग्राफ कहाँ जाने वाला है, ना सेलर्स को पता था ग्राफ कहाँ जाने वाला है, और जो हमारी पोजीशंस बन रही थी वो लगभग लगभग बायर्स और सेलर्स की इक्वल पोजीशन बन रही थी। तो अब ये मान लेते हैं कि जैसे ही ग्राफ में ऊपर का ब्रेकआउट आता है, जो कि हमें यहाँ पे दिखाई दे रहा है, जो कि हालांकि अभी तक एक सक्सेसफुल ब्रेकआउट नहीं है, लेकिन let us से कि ग्राफ में हमें एक सक्सेसफुल ब्रेकआउट मिल जाता है। अब उस सक्सेसफुल ब्रेकआउट मिलने के बाद होगा क्या, जिन लोगों ने बाय इनिशिएट कर रखा होगा वो अपनी पोजीशन को बढ़ाएंगे, ब्रेकआउट देख करके कुछ लोग बाय की तरफ एंटर करेंगे, एंड उस समय पे जो हमारे सेलर्स होंगे उनको नुकसान हो रहा होगा, तो कुछ सेलर्स अपनी पोजीशन एग्जिट करेंगे। अब एग्जिट करने के लिए पोजीशन उन्हें क्या करना होगा, उन्हें भी बाय करना होगा। तो बेसिकली होगा क्या, जिस भी साइड का मुझे ब्रेकआउट मिलेगा सारा का सारा मेरा वॉल्यूम उस साइड में टिल्ट होने की टेंडेंसी रखता है। अब क्योंकि वॉल्यूम एक साइड टिल्ट हो गया तो आप समझ सकते हैं कि मूव किस तरीके का होगा। तो चलिए ग्राफ में एक बार पीछे ये ढूंढ लेते हैं कि क्या कोई हमें एग्जाम्पल ऐसा मिल रहा है जहां पे हम कोरिलेट कर सकें। तो मैं एक लोअर टाइम फ्रेम पर चलता हूं और उस लोअर टाइम फ्रेम पे आपको ये दिखाने की कोशिश करता हूं कि ब्रेकआउट जब होते हैं तो वो किस तरीके के होते हैं। आप इस लेवल को अच्छे तरीके से देख पा रहे होंगे और सिमिलरली अगर आप नीचे के लेवल को देखें तो मुझे समझ में आ रहा है कि इस समय मेरा ग्राफ एक रेंज मेंटेन किए हुआ था। और गाइज उसके बाद देखिए जब भी ग्राफ में ब्रेकआउट आया तो वो किस तरीके का आया। तो गाइज ये वो मूव है जिस मूव का हमें ब्रेकआउट के बाद इंतजार रहता है और इस पर्टिकुलर मूव में अगर मैंने यहाँ पर पी बाय कर रखी होती एशियन पेंट्स की, तो डेफिनेटली आप समझ सकते हैं कि आपका पीई का प्राइस कुछ ही दिन, जो कि इस केस में है वन पॉइंट हाफ trading डे, यानी कि लगभग लगभग 1.5 trading डे में ही आपको एशियन पेंट में लगभग लगभग 3480 से सीधा सीधा आपने प्रॉफिट बुकिंग कहाँ की, 33,050 के अराउंड, जो कि लगभग लगभग एक 500 रुपये की मूव है। अगर इतनी बड़ी मूव जो कि लगभग लगभग 500 पॉइंट है आपको किसी एक स्टॉक में एक दिन में मिल जाती है, तो अब मुझे ये चीज़ एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है कि उस समय पे आपके ऑप्शन प्राइसेस के साथ हुआ क्या होगा। आपका ऑप्शन प्राइस लगभग लगभग उस पर्टिकुलर trading सेशन में, मैं ज़्यादा तो नहीं कहता, बट 80, 100, 200 से 300% का प्रॉफिट मैंने अपनी नज़रों से ग्राफ में होते हुए देखा है। चलो, मैं आशा करता हूं कि ये स्ट्रैटेजी आपको समझ में आई होगी। मैं आशा करता हूं कि आपको ये भी समझ में आया होगा कि इस स्ट्रैटेजी को एग्जीक्यूट कब करना है और इस स्ट्रैटेजी के पीछे साइकोलॉजी क्या है। सिंपल साइकोलॉजी है, ग्राफ काफी टाइम से एक जोन में खड़ा था, एक इंडिसीजन था, ना बायर्स को पता था कहाँ जाएगा, ना सेलर्स को पता था कहाँ जाएगा। जिस साइड का ब्रेकआउट आया उस साइड ग्राफ एकदम से निकल लिया। चलो ठीक है, तो अब इस स्ट्रैटेजी का एवरी पॉइंट आपको क्लियर है। अब अगर कहीं पे भी आपको कोई भी डाउट लगता है या आप चाहते हैं कि आपके पास इस स्ट्रैटेजी में कुछ है जो इस स्ट्रैटेजी को और इम्प्रूव कर सकता है, तो प्लीज़ फ्रेंड्स हमारे साथ अपना वैल्यूएबल फीडबैक कमेंट्स में शेयर कीजिए ताकि हम अपने कंटेंट को और ज़्यादा रिफाइन करके इसे अच्छा बना सकें। ठीक है, तो मिलते हैं कल एक नए एनालिसिस के साथ, एक नए कॉन्सेप्ट के साथ जो मार्केट में आपको कमाने में हेल्प करेगा। Happy trading, bye bye viewers.